Hello everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे National Stock Exchange यानी कि NSE के IPO के बारे में। अगर पिछले कुछ सालों से किन्हीं दो IPOs का इंतजार किया जा रहा है तो उसमें सबसे आगे होंगे LIC और National Stock Exchange. और अब उम्मीद की जा रही है कि ये इंतजार खत्म होगा और NSE का IPO आ सकता है। और इसी न्यूज के बेसिस पे कल यानी कि 27 September को आपने देखा कि जो लिस्टेड एक्सचेंज है BSE, CDSL और MCX, इनके शेयरों में भारी एक्शन देखा गया। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके मोटिवेट कीजिए। तो अब अगर बात करें IPO की तो ऐसा माना जा रहा है कि Security and Exchange Board of India यानी कि SEBI की एक मीटिंग है आज, जिसमें कि वो in principle National Stock Exchange के IPO के लिए अप्रूवल दे सकते हैं। इसी न्यूज के बेसिस पे कल BSE का शेयर 8% भागा, MCX का शेयर लगभग 4% भागा और CDSL के शेयर ने तो upper circuit 5% की लिमिट को टच किया। और अगर बात करें IPO की तो NSE ने last month SEBI को लिखा था कि भाई हम IPO लॉन्च करना चाहते हैं, आप उसके लिए अप्रूव कीजिए। और अगर इसके शेयर प्राइस की बात करें, जो ये अनलिस्टेड शेयर है NSE का, वो लगभग 3300 से 3500 रुपए के बीच में इस टाइम पे ट्रेड कर रहा है। और ये अगर इसका प्राइस माने तो ये इसके ओवरऑल NSE की वैल्यू को बताता है 1,75,000 Crore. और ये मार्च में 1750 था, तो आप ये देखेंगे डबल हो चुका है अनलिस्टेड मार्केट में। और ये पिछले साल September में 900 से 1000 के बीच में होता तो वहां से ट्रिपल हो चुका है। तो बहुत ही भारी ग्रोथ देखी गई है। और ये सबसे ज्यादा अगर माना जाए तो one of the most awaited IPO है। इसके अलावा LIC को मैं मान सकता हूं कि जिसका लोग इंतजार कर रहे हैं। और ये बहुत ही प्रॉफिटेबल कंपनी होगी जब इसका IPO लिस्ट होगा। इसका उम्मीद की जा रही है कि 55% profit margin पे काम करते हैं। रेवेन्यू इनका 2021 में 59% इंक्रीज हुआ, प्रॉफिट 55% इंक्रीज होके 3403 Crore था। और ये अपना 80% रेवेन्यू ट्रेडिंग ट्रेडिंग सर्विसेज से कमाते हैं, और जिसमें कि 77% की ग्रोथ देखी गई 2021 में। और आप अगर पूछेंगे कि भाई इससे पहले ये IPO नहीं लाए, तो इन्होंने पहले कोशिश की थी 2019 अप्रैल में, इवन 2016 में भी इन्होंने कोशिश की थी, तब कुछ SEBI ने बोला था कि भाई आपके सिस्टम मैनिपुलेट हो सकते हैं तो आप फॉरेंसिक ऑडिट करवाइए। उसके बाद अप्रैल 2019 में इनको 6 महीने के लिए को लोकेशन केस में बैन कर दिया था। को लोकेशन केस 2015 का एक केस था जिसमें कि एक विसल ब्लोअर ने SEBI को लिखा था कि भाई NSE जो है वो प्रेफरेंशियल एक्सेस देता है कुछ हाई फ्रीक्वेंसी ट्रेडर और ब्रोकर को अपने ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे, तो उसकी वजह से इनको 6 महीने के लिए सिक्योरिटी मार्केट को एक्सेस करने से बैन कर दिया गया था। और अगर बात करें कि भाई एन, इसको NSE को आज ओन कौन करता है तो सबसे ज्यादा शेयर इसमें LIC का है 10.71%। इसके अलावा डोमेस्टिक इंस्टीट्यूट्स जैसे अरांदा इन्वेस्टमेंट और वेरासिटी इन्वेस्टमेंट 5-5% हिस्सा होल्ड करते हैं। एसबीआई capital market के पास 4.33% है, स्टॉक होल्डिंग कॉर्पोरेशन के पास 4.44% है और जो डी मार्ट के Radhakrishna Damani जी हैं उन्होंने लास्ट ईयर 1.58% हिस्सा इसमें पिकअप किया है। तो ये इसके ओनर है, तो देखना होगा कि कितना बड़ा IPO होगा। तो लास्ट टाइम इन्होंने आई थिंक 10,000 Crore के आसपास का सोचा था, हो सकता है कि ये IPO जब आए तो इससे भी काफी बड़ा हो। तो अब अगर बात की जाए कि भाई हमारे जैसे इन्वेस्टर के लिए इसमें क्या है, एक ये तो बहुत ही अच्छा IPO हो सकता है, इसका वैल्यूएशन देखना पड़ेगा। अगर वैल्यूएशन रीजनेबल हो और ये एक बड़ा IPO होगा तो चांसेस होंगे कि शायद सब्सक्रिप्शन लिमिटेड हो और लोगों को मिल पाए, लेकिन इसमें बहुत ज्यादा इंटरेस्ट होगा। तो एक तो वैल्यूएशन के बेसिस पे ये देखना होगा कि ये एक अच्छा IPO है अप्लाई करने के लिए या नहीं है। लेकिन इसके अलावा इसका जो इम्पैक्ट पड़ेगा, जो ऑलरेडी लिस्टेड एक्सचेंज है, अगर आप BSE को देखें एक वीक में 8% की इसमें इंक्रीज देखा गया और उसकी वजह कल का ही इंक्रीज है जो कि हुआ इस न्यूज के बेसिस पे। इसके अलावा MCX ने 2% का इंक्रीज दिखाया, CDSL ने 1.55% और ओवरऑल भी अगर आप एक साल की परफॉर्मेंस देखो तो काफी अच्छी रही MCX को छोड़ के बाकी सबकी। तो इसमें देखा जा सकता है कि ये लो, ये जो स्टॉक्स हैं ये दोबारा से इनका रेट, री रेटिंग हो सकती है जब NSE का एक्चुअल वैल्यूएशन पता लगेगा कि मार्केट में उसको कैसा रिस्पॉन्स मिला और कितना वो सब्सक्राइब हुआ और कैसे लिस्ट हुआ, उसके बेसिस पे इनकी री रेटिंग हो सकती है। और ऐसा माना जा रहा है कि इन सब शेयरों में भारी वृद्धि देखी जा सकती है आने वाले टाइम में। तो आप इन सबको अपने रडार पे रख सकते हैं और जैसे ही IPO की अनाउंसमेंट होती है तो हम उसका भी एनालिसिस करके आपको बताएंगे। Thanks so much for watching the video and God bless you all.